नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Realme nine versus Xiaomi Redmi Note eleven S का फुल डेप्थ कंपैरिजन करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो Realme nine में छह पॉइंट तीन एक इंच जबकि Redmi Note eleven S में छह पॉइंट दो नौ इंच की लेंथ मिलती है, जो कि सेम जैसी ही है। विड्थ की बात करें तो Realme nine में दो पॉइंट आठ नौ इंच जबकि Redmi Note eleven S में दो पॉइंट नौ एक इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो दोनों फ़ोन में सेम ही ज़ीरो पॉइंट तीन एक इंच की थिकनेस मिलती है। अब बात करते हैं वेट की तो Realme nine में एक सौ अठहत्तर ग्राम्स जबकि Redmi Note eleven S में एक सौ उन्यासी ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि सेम जैसा ही है। तो चलिए अब हम डिस्प्ले को कंपेयर करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो Realme nine में सुपर A M O L E D जबकि Redmi Note eleven S में A M O L E D की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही बीस रेशियो नौ मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो Realme nine में छह पॉइंट चार इंचेस जबकि Redmi Note eleven S में छह पॉइंट चार तीन इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन दोनों फ़ोन में सेम ही ten eighty by two thousand four hundred मिलता है। Screen to body ratio Realme nine में चौरासी दशमलव दो एक प्रतिशत जबकि Redmi Note eleven S में चौरासी दशमलव छह चार प्रतिशत मिलता है। बात करें P P I density की तो Realme nine में चार सौ ग्यारह पिक्सेल प्रति इंच जबकि Redmi Note eleven S में चार सौ नौ पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो Realme nine में तीन कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, wide angle camera और आखिर में मैक्रो कैमरा देखने को मिलता है। और Redmi Note eleven S की बात करें तो इसमें चार कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि primary camera, ultra wide angle camera, macro camera और आखिर में डेप्थ कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो दोनों फ़ोन में आठ डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि चार डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं।
आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम C P U, G P U, RAM की इंफॉर्मेशन देखते हैं। हार्डवेयर में सबसे पहले सी पी यू, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। जी पी यू की बात करें तो Realme nine में Adreno six hundred ten जबकि Redmi Note eleven S में Mali G fifty seven M C two मिलता है। चिपसेट की बात करें तो Realme nine में Qualcomm Snapdragon six hundred eighty और Redmi Note eleven S में MediaTek Helio G ninety six मिलता है। बात करें रैम की तो दोनों फ़ोन में सेम ही दो वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही छह गीगाबाइट आठ गीगाबाइट की रैम मिलती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो दोनों फ़ोन में सेम ही दो वेरिएंट देखने को मिलता है और दोनों फ़ोन में सेम ही एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट की स्टोरेज मिलती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो Realme nine में अप टू दो सौ छप्पन गीगाबाइट्स जबकि Redmi Note eleven S में अप टू वन टेराबाइट है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करें तो Realme nine में Android we twelve जबकि Redmi Note eleven S में Android we eleven देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में पाँच हज़ार एम ए एच देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो दोनों फ़ोन में सेम ही तीन कलर्स ऑप्शन देखने को मिलते हैं। सब इन्फॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो Realme nine में दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ अठारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें Redmi Note eleven S की तो उसमें दो वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि छह गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ सत्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस, आठ गीगाबाइट रैम एक सौ अट्ठाईस गीगाबाइट स्टोरेज के साथ अठारह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Realme nine में सात फ़ायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करें Xiaomi Redmi Note eleven S की तो उसमें आठ फ़ायदे और एक नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में Realme nine आगे है, मेन कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में Redmi Note eleven S आगे है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo Y seventy five five G है, दूसरा iQOO Z five five G है, तीसरा Realme nine Pro Plus five G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Samsung Galaxy A thirty three five G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है या आपके किसी भी काम में आया है तो प्लीज़ लाइक करना मत भूलना।